Hello guys, myself Mithilesh Kumar, founder of Education Ji online education portal. अभी 2022 में नीट MBBS का Counselling स्टार्ट होने वाला है। हाँ, हम लोग इस वीडियो में देखेंगे Uttar Pradesh यूपी के सारे गवर्नमेंट कॉलेजेस, चाहे वो स्टेट के 85% सीट से एडमिशन हो या ऑल इंडिया 15% से हो, तो हम लोग आपको यहाँ बता देंगे कि किसका क्या कटअप्स गया हुआ है, वो कहाँ एस्टेब्लिश्ड है और इसके सीट्स कितने हैं और कौन सा कॉलेज कितना पुराना है। पूरा इसमें हम लोग Cutoff देखेंगे कि क्या आपके बन सकते हैं एडमिशन 2022 में भी एडमिशन के चांसेस, क्योंकि जो Uttar Pradesh है उसका जो स्टेट की बात करें Counselling का, तो फर्स्ट वीक ऑफ अक्टूबर में स्टार्ट होने के चांसेस है। पहले रजिस्ट्रेशन होगा, उसके बाद चॉइस फिलिंग का डेट आएगा, तो लगभग में वन वीक का रजिस्ट्रेशन का डेट रहता है। उसके बाद आपके चॉइस फिलिंग होंगे, उसके बाद आपके अलॉटमेंट आएंगे। तो हम लोग आपको पूरे डिटेल में बताएंगे कि कैसे कैसे आपको अपने स्कोर को यूज करना है और गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन लेना है। जो कॉलेजेस का हम बात करेंगे इसमें ज़्यादा कॉलेजेस स्टेट के होंगे, मतलब 85% पे जो यूपी नीट का जो वेबसाइट होता है उस पे जाके आपको Counselling में पार्टिसिपेट करना है। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेंगे बीएचयू का ही। हाँ, यूपी का एक पॉपुलर कॉलेज है, लेकिन इसका जो एडमिशन होता है वो एमसीसी ऑल इंडिया के थ्रू होता है। अगर बात कर ले इसके कटऑफ्स के डायरेक्टली तो 974 ये एआईआर Cutoff है, मतलब समझ लो यहाँ स्टेट नहीं है, ये एमसीसी के थ्रू एडमिशन होता है और ये 1960 का ही कॉलेज है। और इसका जो डिमांड है institute of medical science Banaras का, ये बहुत ज़्यादा है। बीएचयू पॉपुलर कॉलेज में से आता है और लोग इसमें एडमिशन लेते हैं। और MBBS सीट की बात करें तो यहाँ पे 100 सीट्स अवेलेबल है। नेक्स्ट कॉलेज जो है वो है King George medical college Lucknow. ये टॉप कॉलेज है गवर्नमेंट का, 1911 1911 का ही ये कॉलेज है और 250 सीट्स इसमें अवेलेबल है। किंग जॉर्ज Medical College की बात करें तो ये जो एडमिशन प्रोसीजर होगा वो होगा 85% स्टेट कोटा के थ्रू एडमिशन होगा और इसका जो कटऑफ्स है वो लगभग में 662 Cutoff है। और इसी तरह का चांस रहेगा 2022 में भी एडमिशन का, लगभग में 660 और 665 नंबर के बीच में अगर स्टूडेंट का है तो केजीएमयू में एडमिशन का चांस रहेगा। और रैंक की बात करें तो 2300 से लेके 2400 रैंक एआईआर रैंक पे एडमिशन होगा, 2300 टू 2400। तो ये दो कॉलेज का सीन रहा। नेक्स्ट बात कर लेते हैं Government Medical College कानपुर। अगर इसकी बात करें तो 1955 का ये गवर्नमेंट कॉलेज है 250 सीट्स है और ये कानपुर में एस्टेब्लिश्ड है। हाँ, उसके बाद इसकी कटअप की बात करें तो 641, ये जो मैं कटअप बता रहा हूँ ये जनरल कैटेगरी का Cutoff है। हाँ, जनरल कैटेगरी का है और 2022 में भी जो Cutoff होगा वो इसी तरह का रहेगा। इसमें बहुत ज़्यादा डिक्रीमेंट का चांस नहीं है, एक दो नंबर का यहाँ डिक्रीमेंट हो सकता है। इस कॉलेज का भी डिमांड बहुत ज़्यादा है। मोतीलाल नेहरू Medical College प्रयागराज, जब आप देखेंगे तो 1961 का ये कॉलेज है, 200 सीट इसमें अवेलेबल है और 635 के रेंज में इसका स्कोर कटअप गया हुआ है। लगभग 7000 अगर रैंक है आपके ऑल इंडिया तो इसमें एडमिशन स्टेट कोटा के थ्रू ले सकते हैं। ये इसमें भी स्टेट कोटा 85% का काउंसलिंग करना होगा, इसमें भी 85% का ही काउंसलिंग करना होगा यूपी नीट के वेबसाइट पे जाके। Uttar Pradesh university of medical science Etawah, जब इसकी देखेंगे 2006 का कॉलेज है, 200 सीट्स इसमें अवेलेबल है और इसकी Cutoff 622 के रेंज में है, मतलब लगभग 620 मार्क्स रहेगा। तो 85% का जब कोटे के काउंसलिंग करेंगे यूपी का तो आपको एडमिशन मिल जाएगा इस कॉलेज में। उसके बाद है बीआरडी Medical College गोरखपुर, 1972 का कॉलेज है और ये गोरखपुर में 150 सीट्स इसमें अवेलेबल है। अगर स्कोर की बात करें तो 627। एक्चुअली जो कॉलेज का प्रेफरेंस होता है लोगों को चॉइस फिलिंग का, वो होना चाहिए सबसे पहले ओल्डेस्ट कॉलेज। जो ओल्ड कॉलेज है उसको पहले प्रीफर करें, क्योंकि ओल्ड कॉलेज का एस्टेब्लिशमेंट पुराना होता है तो लोग उसको जानते हुए रहते हैं, तो वहाँ पेशेंट फ्लो ज़्यादा होता है तो वो उसके लिए बेटर हो जाता है। सेकेंड ये देखना होता है कि लोकेशन कहाँ है। अगर बहुत इंटीरियर में है तो वहाँ पे उतना पेशेंट फ्लो नहीं आएगा। ऐसा सेंटर होना चाहिए जहाँ पे पेशेंट इजीली पहुँच जाए। इसीलिए दो तीन पॉइंट को देखकर कॉलेज का सिलेक्शन करना है और चॉइस फिलिंग करना है। अगर कोई डाउट हो जाए तो आप हमारे एक्सपर्ट से बात कर सकते हो। नेक्स्ट है एसएन Medical College आगरा, 1939 का कॉलेज है, 120 सीट इसमें अवेलेबल है और 629 लगभग में 8500 रैंक, हाँ 8500 इसका रैंक के Cutoff गया हुआ है, 629 और 85% स्टेट का काउंसलिंग यूपी का करना पड़ेगा आपको। नेक्स्ट कॉलेज जो है वो है जवाहरलाल नेहरू Medical College अलीगढ़। अगर बात करें कॉलेज का तो 1961 का ये कॉलेज है, 150 सीट्स इसमें अवेलेबल है और अगर Cutoff की बात करें तो लगभग में 3400, मतलब लगभग 3500 अगर आपके रैंक है एआईआर तो आपके एडमिशन का पूरा चांसेस है। आप इस तरह से चॉइस फिलिंग को कर सकते हो। हाँ, इसके बाद नेक्स्ट कॉलेज हम लोग देखेंगे L L R M medical college Meerut. हाँ, 1966 का कॉलेज है ये और इसकी जो Cutoff है 634 के रेंज में है, 7219 ये सी ए I R rank है, ए I R rank. इसके थ्रू आपको जो एडमिशन मिलेगा वो 85% यूपी का जो काउंसलिंग करेंगे उसके थ्रू मिलेगा। महारानी लक्ष्मीबाई Medical College झांसी, हाँ 1968 का है, 150 सीट्स इसमें अवेलेबल है और इसकी Cutoff 625 के रेंज में जनरल कैटेगरी का Cutoff है, मैं बार बार बोल रहा हूँ जनरल कैटेगरी का। और इसका अगर ओबीसी का मान के चले तो लगभग में 5 टू 7 मार्क्स नीचे रहता है, उसके बाद आपको एससी का उसके नीचे रहता है। इस तरह से आप देख सकते हो 9639 इसका रहा है। उसके बाद है महामाया राज्य का एलोपैथिक Medical College अंबेडकर, 2011 का कॉलेज है, इसमें 100 सीट्स अवेलेबल है और इसकी Cutoff 620 के रेंज में, मतलब लगभग 11,400 रैंक के, के रेंज में अगर आपका है सी आर रैंक तो आपका एडमिशन इसमें 85% का जब काउंसलिंग होगा यूपी का तो हो जाएगा। Government Medical College कन्नौज, ये 2012 का। अब देखिए जैसे ही नया कॉलेज आता है तो कंपेयर में Cutoff कम हो जाता है, 621 इसका Cutoff है, इसमें 100 सीट्स अवेलेबल है। Government Medical College आजमगढ़, ये 2013 का कॉलेज है। देखो आप यहाँ पे 616, ये लगभग 12,000 रैंक आया है। तो इसमें अगर बात करें तो Cutoff का तो लगभग में मान के चलो 4 से 5 नंबर, मतलब 600 अगर 12 मार्क्स भी है स्टूडेंट का, 13 मार्क्स, तो इसमें इस कॉलेज में एडमिशन बी जो स्टार्ट के जो यूपी के जो स्टेट के स्टूडेंट हैं उनका हो जाएगा एडमिशन। फिर आपके पास है मान्यवर कांजीराम Medical College ओराई, इसका देखेंगे 2013 का ये कॉलेज है और 100 सीट्स अवेलेबल है। अगर इसकी Cutoff की बात कर ले तो लगभग मान के चलो कि 615 के रेंज में अगर आपका स्कोर है तो इसमें श्योरली एडमिशन 22 में मिल जाएगा। शेखुल हिंद Medical College सहारनपुर, आप यहाँ पे देख सकते हो 2015 का ये नया एस्टेब्लिशमेंट कॉलेज है, 100 सीट इसमें है और इसकी जो रैंक की बात कर ले Cutoff का तो लगभग मान के चलो कि 610 मार्क्स के रेंज में आपका एडमिशन हो जाएगा। नेक्स्ट कॉलेज की बात करें तो doctor Ram Manohar Lohia institute of medical science Lucknow, ये बहुत पॉपुलर कॉलेज हो गया because of location. देखो ये नया कॉलेज है फिर भी लोकेशन ये पॉपुलर हो जाता है। इसकी Cutoff 650 के रेंज में मार्क्स का है, 200 सीट इसमें अवेलेबल है। उसके बाद है AIIMS all India institute of medical science Gorakhpur, इसका जो एडमिशन होगा वो एमसीसी के थ्रू होगा, ऑल इंडिया के थ्रू। हाँ, और इसमें 2019 का है। अगर Cutoff की बात कर ले इसको नहीं होगा, यहाँ 3412 ये लास्ट Cutoff है, इसका एआईआर है स्टूडेंट का, तो 3500 के स्कोर में है तो आपका मिल जाएगा। All India institute of medical science Raebareli, इसकी भी Cutoff बात करें तो 4200 के रेंज में है, तो एआईआर तो आपका एडमिशन इसमें मिल जाएगा। और ये 2019 का ये कॉलेज है। फिर हो गया government institute of medical science greater Noida, ये 2019 का कॉलेज है। इसका जो काउंसलिंग होगा वो 85% स्टेट कोटा से होगा और 631 के रेंज में इसका Cutoff आया हुआ है। Government Medical College ददौन, इसको देखेंगे ये भी नया कॉलेज है और इसकी Cutoff लगभग में 613 के रेंज में, थोड़ा सा कम उसके कंपेयर में है। उसके बाद है Government Medical College फैजाबाद, आपके सामने दिख रहा होगा, इसकी Cutoff लगभग में स्टेट का 11,000 रैंक पे एडमिशन इसमें हुआ है और किंग जॉर्ज Medical College से ये अप्रूव्ड है, आपके सामने यहाँ पे है। Government Medical College फिरोजाबाद, ये 2019 का कॉलेज है और इसकी जो Cutoff है वो है 10,283। इसके इस तरह से आप सीक्वेंस में चॉइस फिल को कर सकते हो। Government Medical College बस्ती 2019 का ही ये कॉलेज है, 100 सीट्स है और 610 के रेंज में इसका Cutoff है। तो आप इसे 4 टू 3 मार्क्स इसके कम करके भी एडमिशन जनरल वाले बच्चों को हो जाएंगे। Government Medical College सहारनपुर, इसका भी 610 के रेंज में स्कोर का Cutoff है, जो कि थोड़ा नया ही कॉलेज है। उसके बाद है राजकीय एलोपैथिक Medical College बहराइच, 2019 का है और इसमें भी 610 के रेंज में। अगर बात कर ले कि लास्ट जो Cutoff हो पाएगा MBBS का जनरल कैटेगरी के लिए 85% स्टेट कोटा से यूपी का, तो कितना बनना चाहिए, तो लगभग मान के चलो कि 602 या 603 स्कोर है तो जनरल वाले बच्चों को एडमिशन 100% मिल जाएगा। और भी सीट इंक्रीमेंट हो गए तो हम लोग आपको डेफिनेटली अपडेट करेंगे। तो ये टोटल आपके पास पॉइंट्स रहा, इसके यूज करके आप बड़े आराम से काउंसलिंग का चॉइस फिल कर सकते हैं। कोई भी डाउट हो तो आप हमारे एक्सपर्ट से जरूर बात करें। होप सो वीडियो अच्छा लग रहा है। मिलता है अगले वीडियो में। Bye, take care, see you again.